उत्तर प्रदेश की नदियां हैं इसमें। उत्तर प्रदेश की जो सर्वाधिक लंबी नदी है गंगा है, मतलब लॉन्गेस्ट river है यूपी की, वो है गंगा, ये आपको पता ही होगा। गंगा का सबसे ज्यादा जो पोर्शन है वो यूपी में ही पास होता है। उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख नदियां हैं गंगा है, यमुना है। यमुना गंगा की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है। फिर काली, शारदा है, फिर रामगंगा, रामगंगा भी गंगा की ट्रिब्यूटरी है, घाघरा है, फिर गंडक भी गंगा की ट्रिब्यूटरी है, राप्ती है। ये कुछ ग- उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां हैं। देखिए गंगा जो नदी है वो अ, वो गंगोत्री ग्लेशियर से चालू होकर panch prayag बनाते हुए फाइनली ये देव प्रयाग से गंगा बनती है। मतलब ये पहले होती है अलकनंदा, और अलकनंदा पांच जगह प्र-, panch prayag बनाती है। अलकनंदा जब देखिए, अ, धौली गंगा से मिलती है तो बनाती है ये विष्णु प्रयाग। फिर अलकनंदा नंदाकिनी river से मिलती है और बनाती है नंद प्रयाग। फिर अलकनंदा ही पिंडारी river से मिलती है और फिर आगे बढ़ जाती है तो तब बनाती है कर्ण प्रयाग। फिर अलकनंदा मंदाकिनी river से मिलती है और ये बनाती है रुद्रप्रयाग। और फाइनली अलकनंदा भागीरथी से मिलती है, ये देखिए मैडम, मैडम ने लिखा हुआ है, अलकनंदा भागीरथी से मिलती है देवप्रयाग में, और ये एज ए गंगा यूपी में एंटर करती है। फिर तो ये है panch prayag और उत्तर प्रदेश की कुछ ये नदियां। अब उत्तर प्रदेश की अगर प्रमुख झील देखें हम तो एक है कीठम, ये सुर सरोवर है, ये आगरा में है। फिर गौर झील है रामपुर में, बड़ा ताल ये है शाहजहांपुर में, और ये बरुआ सागर है झांसी में, कुंद्रा समुद्र है उन्नाव में, मदन सागर है महोबा में, बेला सागर है महोबा में, चितोरा है बहराइच में, दखन है फैजाबाद में, फिर है सुरहा ताल बलिया में, करेला है लखनऊ में, भरतपुर है रायबरेली में, राधा कुंड है मथुरा में, बल्हापारा है कानपुर में, राजा का बांध है सुल्तानपुर में, औंधी ताल जो झील है ये बनारस में, मोती झील कानपुर में है, और रामगढ़ ताल है गोरखपुर में है। कुछ और फैक्ट देख लेते हैं इसमें, जैसे बिजनौर जनपद से जो गंगा नदी है उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। फिर ये अभी मैंने बता दिया आपको प्रयाग, विष्णु प्रयाग, देख, अलकनंदा ही पांच जगह panch prayag बनाती है। अलकनंदा जब धौली गंगा में मिलती है तो बनाती है विष्णु प्रयाग, और अलकनंदा मंदाकिनी में बनती है तो बनाती है रुद्रप्रयाग। ये मैं आपको बता चुका हूँ अभी। गंगा नदी के ब-, बसे के किनारे बसे कुछ प्रमुख नगर हैं, जैसे कि फर्रुखाबाद है गंगा नदी के किनारे, फिर कन्नौज है, कानपुर है, इलाहाबाद है, मिर्जापुर है, वाराणसी है, गाजीपुर है। मतलब कई सारे फेमस ऐसे सिटी हैं जो गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं। अगर देखिए राइट बैंक और लेफ्ट बैंक का मतलब ये होता है कि ग-, जहां से भी नदी ओरिजिनेट हुई है, जो उसका ओरिजिन पॉइंट है, और वो ऐसे मान लीजिए मूव कर रही है, तो इस जगह से उसका रेफरेंस लेंगे कि लेफ्ट है कि राइट है। तो ये जो इस साइड होंगे उनको राइट बोलेंगे और ये इस साइड होंगे तो उनको लेफ्ट बोलेंगे। तो ये ओरिजिन इसका रेफरेंस पॉइंट होता है लेफ्ट और राइट डिसाइड करने के लिए। तो उस हिसाब से जो कानपुर है वो राइट बैंक ऑफ गंगा में है और बनारस है लेफ्ट बैंक ऑफ गंगा में।
फिर यमुना नदी जो है वो गंगा की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी नदी या सहायक नदी है। यमुना के किनारे कौन कौन से शहर बसे हैं? सहारनपुर है, शामली है, बागपत है, गाजपत, गज, गाजियाबाद है, जीबी नगर है, गौतम नगर, अलीगढ़ है, मथुरा है, हाथरस, आगरा, इटावा, औरैया, जालौन, हमीरपुर, बांदा, फतेहपुर और इलाहाबाद। तो ये कुछ यमुना नदी के किनारे बसे हुए हैं। इलाहाबाद में तो संगम भी बनता है गंगा, यमुना और सरस्वती का। सरस्वती को माइथोलॉजिकल river मानते हैं, मतलब एग्जिस्ट नहीं करती लेकिन मानते हैं कभी एग्जिस्ट करती थी वो। फिर चंबल नदी, ये और कुछ फैक्ट है। चंबल नदी यमुना से इटावा में मिलती है, ठीक है। फिर बेतवा जो है ये नदी यमुना से हमीरपुर के निकट मिलती है। फिर बांदा में भोजा के निकट यमुना केन से मिलती है। फिर राम गंगा जो नदी है, रामगंगा नदी एक्चुअली ये गंगा की ट्रिब्यूटरी है या गंगा की सहायक नदी है। रामगंगा नदी का उद्गम जो है वो हिमालय की दूधा टोली श्रेणी से होता है। फिर राम गंगा नदी है ये जो है कॉर्बेट नेशनल पार्क होकर निकलती है। शारदा नदी का जो उद्गम है ये कुमाऊं हिमालय से होता है और शारदा नदी पीलीभीत एवं नेपाल की सीमा के निकट ये प्रवेश करती है। घाघरा नदी का उद्गम है ये माप चंग चुंगो ये इससे होता है। घाघरा नदी की सहायक नदी कौन कौन सी है? करनाली है, शिख है, बैरी है, फिर टीला है और ये और ये शाती नदी का उत्पम, राप्ती नदी का उद्गम जो होता है वो रुकुम कोट से होता है। ये आप इसमें देख लिए। फिर राप्ती नदी का उद्गम कहाँ से होता है? राप्ती नदी का उद्गम यानी कि ओरिजिन होता है रुकुम कोट से। और राप्ती नदी की जो प्रमुख सहायक नदी है वो है रोहिणी। फिर राप्ती प्लस घाघरा का जो संगम होता है वो देवरिया में होता है। चंबल का उद्गम होता है जानापाव पहाड़ी महू से। चंबल की सहायक नदी यानी कि चंबल की ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी है? काली सिंध है, पार्वती है और बनास है। फिर चंबल नदी देखिए, चंबल नदी कई सारे स्टेट्स में पास करती है, जैसे मध्य प्रदेश से, राजस्थान से, उत्तर प्रदेश से और इन सब की सीमाओं को निर्धारित करती है। राज, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। चंबल पर बने कुछ प्रमुख डैम या बांध, ये देखिए ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं UPPCS में और पूछे भी जाते हैं, आप इसको याद कर लीजिए एकदम। चंबल नदी पर तीन बांध बने हुए हैं, एक है गांधी सागर, दूसरा है राणा प्रताप सागर और तीसरा है जवाहर सागर। आप इसको किसी भी तरह ट्रिक बना के याद कर लीजिए कि जी आर और जे या फिर कुछ भी करके गांधी सागर, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर, ये तीन जो बांध है प्रमुख, ये चंबल नदी पर बंधे हुए हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। बेतवा नदी का जो उद्गम यानी कि ओरिजिन होता है कुमरा गांव रायसेन मध्य प्रदेश से होता है। बेतवा नदी उत्तर प्रदेश के झांसी औरैया, जालौन और हमीरपुर जिले से बहती है, ठीक है। केन नदी का उद्गम यानी कि केन river का जो ओरिजिन है वो कैमूर पहाड़ियों से होता है। केन फिर केन नदी का दूसरा नाम है कर्णवती। केन नदी और यमुना नदी का संगम होता है, चिल्ला फतेहपुर के निकट होता है। सोन नदी उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर एवं सोनभद्र जिलों से होकर प्रभावित होती है। सोन की सहायक नदी कौन कौन सी है? सोन की मतलब ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी है? रिहांद है, कन्हर है, फिर उत्तरी कोयल है, यानी कि नॉर्थ कोयल। फिर गोमती नदी का उद्गम होता है उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले की फुलर झील से होता है गोमती नदी। गोमती नदी वैसे भी लखनऊ से पास होती है, लखनऊ को बोलते हैं गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है, तो उत्तर प्रदेश के पिले पीलीभीत जिले की ये फुल्लर झील से होता है। गोमती नदी पीलीभीत, शाहजहांपुर, खीरी, सीतापुर, लखनऊ, सुल्तानपुर एवं जौनपुर से पास होती है। और उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है लखनऊ, सुल्तानपुर और जौनपुर नगर गोमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। लखनऊ काफी फेमस सिटी है जो गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। खीरी, देखिए खीरी उत्तर प्रदेश के जो पचहत्तर जिले हैं उसमें खीरी का एरिया सबसे ज्यादा है, ये मैं आपको एडिशनल फैक्ट बता दे रहा हूँ। टोंस नदी का जो उद्गम होता है, टोंस ये तारमाकुंड कैमूर श्रेणी से होता है मध्य प्रदेश की। टोंस की प्रमुख सहायक नदी है बेलन नदी। टोंस नदी एवं गंगा का संगम कहाँ पे होता है? सिरसा में, इलाहाबाद में। हिंडन जो है ये, ये हिंडन यमुना की ट्रिब्यूटरी है, यानी कि हिंडन यमुना की प्रमुख ट्रिब्यूटरी है, प्रमुख सहायक नदी है। कर्मनासा जो गंगा की सहायक नदी है, और कर्मनासा का ये जो है ये बिहार से कैमूर जिले में स्थित है और ये कैमूर श्रेणी से निकलती है। और कर्मनासा बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा निर्धारित करती है। चौसा के निकट कर्मनासा गंगा में मिल जाती है। और मगई जो है ये गंगा की सहायक नदी है। कुकरैल गोमती की सहायक नदी है। तो ये मैडम ने हमको अलाउ कर रखा है कि हम उनके एक नोट्स पे वीडियो बना सकते हैं, फिर उनको शेयर कर सकते हैं, और ये पूरा क्रेडिट जाता है मैडम मौसम वगीसा को, जो कि UPPSC एस्पिरेंट ग्रुप के एडमिन है। अगर आपके पास भी कुछ ऐसे नोट्स हैं या अच्छे आप कुछ हैंड रिटन नोट्स हैं जो आप बाकी लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो आप हम हमारे साथ शेयर कर सकते हैं और हम उन पे वीडियो बना के ये अपने यूट्यूब चैनल पे कर देंगे, जिसमें कि काफ़ी ज़्यादा इसकी पहुंच है। अभी छब्बीस हज़ार लोग हो गए हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नॉलेज उसमें आ पाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको सीख पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो पाएगा। इस पे कोई और आपको वीडियो बनाना हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कर दीजिएगा जितना आपसे हो सके। Thank you for listening.